दोस्तो आप लोगों ने राया मिडास की कहानी तो जरूर सुनी होगी जो जिस बस तू को हाथ लगाता था वो सोने बदल जाती थी परंतु क्या आप लोगों ने एक ऐसी जिल के बारे में सुना है जिसके पानी को छूते ही कोई भी इंसान है जिवित प्रानी पत्थर का बन जाता है मगर यह कोई कहानी नहीं है एक ऐसा है जिल हमारी पिर्थी पर मुझूद है जो की उतरी तंजानिया में है इस खतरनाक जिल को नेट्रान जिल कहा जाता है तंजानिया के लोगों का मानना है कि जिल के पानी को जो भी छूता हो पत्थर का बन जाता है इसका प्रूफ जील के आसपास पाई जाने वाले सेंगड़ों पच्छियों की मुर्तियां है जिने देखने से लगता है कि सचमुज इन लोगों ने पानी को छुआ होगा क्योंकि मानम इनमित पत्थर की मुर्तियां इतनी सटिक नहीं हो सकती तंजानिया के अरूसा इलाके में बनी रहस्माई जील के दूर जिराज़ता कोई आवादी नहीं है इस जील के आसपास पत्थर के जानुर और मुर्तियां पड़ी है जिने देखर जील के जादूई होने का सभी मानते हैं लेकिन बेग्यानिकों को कहना है कि इसके पीछे कोई जादूई सकती नहीं बलकि पानी का रसाइनिक होना है दरसल लेट्रॉन जील एक अलकलाइन जील है जहांकर पानी में सोरियम कारगोनेट की मात्रा बहुत जादा है इस जील के पानी की अलकलाइन की पीछ 9 से 10.5 है जो की आमोनिया जितना है इस जील में जाने वाले पसूपच्ची कलसिसाइड होकर पत्थर बन जाते हैं एही कारण है कि जील में जादा वक्त तक रहने वाले जानवर रसाइनिक मौत का सिकार हो जाते हैं यहां के जील के पानी में एक ऐसा तत्वी पाई जाता है जो फलकैनों का राफ में पाई जाता है इस तत्व का पयोग मिस्ट वासी मम्यों को सुरक्चित रखने के लिए क्या करते थे बग्यानिकों के मुताविक पानी में डेड़ बॉड़ी डिकमपोज नहीं होती जील के पास गए और उन्हें वहां के बहुत सारी फोटो जीची इस पर उन्हें एक बुक भी लिखी जिसका नाम एक रॉस दर रेवेज्च लैंड है इस किताब में जील के रहस्यों को बताया गया है हलांकि निक ब्रेंडट इस रहस्यों को सुलजा नहीं पाएं कि आखिर जील के आसपस इतनी पच्छों की मौत कैसे हुई तो दोस्तो यह जील है ना हरान कर देने वाली जब पसुप अच्छी पत्तर के बन सकते हैं तो इनसान क्यों नहीं इसलिए आप जब भी जील के पास जाएं तो पूरी सब्धानी बढ़ते हैं दोस्तों इंफॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक शिर और सब्सक्राइब को बनता हैं मिलते हैं नेस्ट वीडियो में एक और आमेजिंग जानकारिक साथ जय हिंद जय भारत